Bless the human heart, oh my God, it will depart. I sail.
So welcome back to BODYBUILDING Tv, एक बार फिर से आपका स्वागत है BODYBUILDING TV पे। आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है दोस्तों, क्योंकि काफ़ी सारे अपडेट्स आ रहे हैं बॉडी बिल्डिंग इंडस्ट्री से और फिटनेस इंडस्ट्री से। इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए दोस्तों, पूरा देखने के बाद ही आपको मज़ा आएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट फिजिक अपडेट है हमारी आज की Sergio OLIVA jr की, तो साथ में BIG RAMY भी है और जेम्स भी है बॉडी बिल्डर, जो पुराने बॉडी बिल्डर है, अभी रिटायर हो चुके हैं, उनके साथ देख सकते हैं आप दोनों के बीच में वो कितने छोटे लग रहे हैं। बट यहाँ पे हम बात करने वाले हैं Sergio OLIVA jr की। तो इस फोटो को देख के मन में ख्याल आता है कि क्या Sergio OLIVA jr ने अपनी साइज़ BIG RAMY से भी ज़्यादा बना ली है और क्या टक्कर देंगे वो BIG RAMY को इस साल।
ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ।
<clears throat> ये, ये थोड़ा ज़्यादा हो रहा है, मुझे पता है लोग आएंगे कमेंट बॉक्स में बुरा बोलेंगे कि क्या, बट इस तरह का करने का ये रीज़न था कि कुछ दिनों से हमारे चैनल पे काफ़ी ज़्यादा कंटेंट ऐसा आ रहा था और काफ़ी कंट्रोवर्सीज आ रही थी, तो मैंने सोचा थोड़ा सा कॉमेडी वाला ट्विस्ट डालते इस फोटो के बाद इस, इस वीडियो में। तो बात करते हैं Sergio OLIVA jr की, तो सर्जियो भाई साहब बहुत ज़बरदस्त दिख रहे हैं BIG RAMY के साथ और ऐसा लग रहा है कि फ्यूचर में ये BIG RAMY को अच्छी टक्कर देंगे। अभी हाल फिलहाल उनकी साइज़ काफ़ी अच्छी है, बट अब देखना पड़ेगा फ्यूचर में क्या करते हैं। इनका जो साइज़ है, इनकी जो बॉडी है, उसको देख के आपको क्या लगता है दोस्तों, कमेंट बॉक्स में लिख के मुझे ज़रूर बताइए। नेक्स्ट फिजिक अपडेट है Michal KRIZO, इनका नाम है दोस्तों, अगर मैं गलत बोल रहा हूँ तो कमेंट बॉक्स में लिख के मुझे ज़रूर बताएं। एलिट प्रो के चैंपियन है, IFBB Arnold Classic, उधर भी IFBB Arnold Classic हुआ, वो उधर की जो दूसरी ऑर्गेनाइजेशन टाइप है ifbb की ही है शायद, और वहाँ पे ये कंपटीशन होता है, टॉप नॉच कंपटीशन है वहाँ का, और वहाँ पे ये जीतते आ रहे हैं पाँच छः सालों से। तो इनका कंपैरिजन BIG RAMY के साथ काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। क्यों? क्योंकि एथलीट की size, height, body perfectly BIG RAMY से भी ज़्यादा है। ये आपको गलत लग रहा होगा, इनके आप Instagram पे जाके देख सकते हैं, और या किसी भी न्यूज़ अपडेट चैनल जो न्यूज़ अपडेट जो पेज होगा Instagram का, उस पर इनका कंपैरिजन चल ही रहा है BIG RAMY के साथ। तो काफ़ी अच्छे एथलीट है और काफ़ी ज़्यादा पोटेंशियल है दोस्तों। आप देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त कंडीशन है, मिड सेक्शन कितना ज़्यादा नैरो है, और जो लेग्स डिपार्टमेंट ले लो, फ्रंट डबल बाइसेप का ये पोज देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छी वी टेपर आ रही है, लेग्स भी काफ़ी बड़े हैं, अपर बॉडी का तो कोई जवाब ही नहीं, बैक थोड़ी लैक करती है उनकी, बट काफ़ी अच्छे एथलीट है दोस्तों। अगर मिस्टर ओलंपिया में आए तो टॉप सिक्स में आ पाना इनके लिए काफ़ी आसान हो सकता है।
क्या आप इसके पहले इनका नाम जानते थे या इस एथलीट को जानते थे दोस्तों? कमेंट बॉक्स में लिख के मुझे ज़रूर बताइए। क्या लगता है इनको देख के आपके थॉट्स, क्या ये BIG RAMY के सामने आए या फिर किसी भी मिस्टर ओलंपिया चैंपियन के सामने आए के तो जीत पाएंगे? कमेंट बॉक्स में आपके थॉट विचार ज़रूर लिखिए दोस्तों। नेक्स्ट फिजिक अपडेट है REGAN GRIMES की। तो भाई साहब का एक और फिजिक अपडेट आया उनके सोशल मीडिया अकाउंट पे। तो रीगन भाई साहब इम्प्रूवमेंट करते जा रहे हैं, पूरा साल ले लिया उन्होंने प्रेप के लिए और काफ़ी अच्छी फिजिक डेवलप की है, कंडीशन भी काफ़ी अच्छी दिखाई दे रही है, अच्छे दिख रहे हैं, इस वजह से इनको इनके अपडेट्स हम इस चैनल पे ला रहे हैं दोस्तों। पूरी बॉडी कंप्लीट बन चुकी है, लेग्स थोड़े कुछ स्मॉल लग रहे हैं, ये मुझे ऐसा लग रहा हो शायद, आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए आपको क्या लगता है। फ्रंट बॉडी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, बैक भी काफ़ी अच्छी है उनकी। और जहाँ तक बात है मिस्टर ओलंपिया की, तो मिस्टर ओलंपिया में टॉप टेन में आराम से आ जाएंगे इस साल, अगर कंडीशन अच्छी ला पाए तो उससे भी ज़्यादा अच्छी प्लेसिंग उनको मिल सकती है। पोटेंशियल काफ़ी ज़्यादा है, एथलीट यंग एथलीट है और फ्यूचर बन सकते हैं मिस्टर ओलंपिया का, फेस भी बन सकते हैं मिस्टर ओलंपिया का फ्यूचर में। अभी फ़िलहाल हाल फिलहाल टॉप टेन में आ जाएंगे मुझे ऐसा लगता है दोस्तों। इनकी फिजिक काफ़ी अच्छी लग रही है। ये थे REGAN GRIMES भाई साहब के फिजिक अपडेट। अब बात करेंगे बेस्ट एंड बेस्ट चैंपियन की, Indian champion athlete BHUWAN CHAUHAN। तो BHUWAN CHAUHAN साहब एक से बढ़कर एक फिजिक अपडेट उनके इंस्टाग्राम पे शेयर करते जा रहे हैं। तीन दिन बाकी है शायद टूर्नामेंट ऑफ चैंपियंस कंपटीशन को, और टॉप नॉच दिखाई दे रहे हैं BHUWAN CHAUHAN साहब। पूरी तरह से बॉडी परफेक्ट बना ली है, कोई भी बॉडी पार्ट लैक नहीं कर रहा है, कंडीशन भी काफ़ी अच्छी दिख रही है, काफ़ी हार्ड और ग्रेनी बॉडी दिखाई दे रही है दोस्तों, बहुत ज़बरदस्त, काफ़ी अच्छी वस्कुलैरिटी, काफ़ी अच्छी कंडीशन आप देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त कंडीशन दिखाई दे रही है। भुवन सर के लिए एक लाइक तो बनता है दोस्तों, बहुत ज़बरदस्त कंडीशन उनकी, और स्पेशली उनकी बैक काफ़ी ज़्यादा पसंद आती है दोस्तों मुझे। उनकी बैक आप देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त है, कितना अच्छा मसल मास है उनके बैक में। और अब एक दो चार दिन हो गए शायद इस पोस्ट को उनको अपलोड करके, अब देखना पड़ेगा कि चार दिन के अंदर क्या डिफरेंस आया होगा। आज तो तीन ही दिन बा-, बाकी है, अ, इस कंपटीशन को, टूर्नामेंट ऑफ चैंपियन। बट जहाँ तक बात है दोस्तों इनकी फिजिक की, तो फिजिक काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है। ये एथलीट की एक बात मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आती है दोस्तों कि किसी के लोचे लपाचे में ये फंसते नहीं है, किसी के मैटर में कंट्रोवर्सी में ये फंसते नहीं है। अगर ये किसी को कुछ बोल दे तो <laughs> सामने वाला कुछ ज़्यादा रिप्लाई भी नहीं करता है, जैसे हुआ था इनका, अगर आपको याद हो पता हो तो। बस, अ, BHUWAN CHAUHAN साहब जीत जाए इस कंपटीशन को आराम से, ये हमारी इच्छा है। तो अब बात करते हैं हमारी लास्ट अपडेट की WILLIAM BONAC के बारे में। तो विलियम भाई साहब नहीं आ पाएंगे इस बार ARNOLD CLASSIC में, ये WILLIAM BONAC के फैंस के लिए काफ़ी ज़्यादा दुखदाई न्यूज़ है और मुझे भी बुरा लगा, बट खुशी इस बात की है कि इस साल 100% कोई ना कोई अर्नोल्ड क्लासिक का न्यू चैंपियन बनने वाला है। एक तो निक वॉकर या फिर अकीम विलियम्स, इन दोनों में से एक बनेगा मुझे ऐसा लगता है दोस्तों, क्योंकि उनके पास उतनी पोटेंशियल है। अब बात करते हैं इनके बारे में, तो विलियम भाई साहब तो टॉप फाइव में आए थे लास्ट ईयर मिस्टर ओलंपिया में, तो क्वालिफाई तो है आराम से, बट डिफेंडिंग चैंपियन थे अर्नोल्ड क्लासिक के, इस वजह से आ रहे थे और मुझे लग रहा था कि ये जीत भी सकते हैं क्योंकि काफ़ी मेच्योर एथलीट है, काफ़ी अच्छी मसल क्वालिटी है, मसल मेच्योरिटी है, मसल का साइज़ भी काफ़ी ज़बरदस्त होता है दोस्तों, इनका कंडीशन भी काफ़ी अच्छे लेके आते हैं, कंसिस्टेंट एथलीट है। हाँ, एक दो साल से खुद ही ट्रेनिंग कर रहे थे तो उतने अच्छे नहीं दिख रहे थे, बट अभी हाल फिलहाल वो नहीं आ रहे हैं। उनका कोई वीज़ा का प्रॉब्लम है या कुछ टू पता नहीं किस तरह का प्रॉब्लम है, शायद उनको वीज़ा ही नहीं मिल रहा होगा, इस वजह से ही नहीं आ रहे हैं। कुछ ट्रैवलिंग का उनका प्रॉब्लम है, इस वजह से वो नहीं आ पा रहे। उनकी अगली अपडेट मैं ज़रूर बताऊंगा दोस्तों आपको अगले आने वाले वीडियोस में। तो बस दोस्तों आज के लिए बस इतना ही रखते इस वीडियो में। आप मुझे ज़रूर बताइए आपको ये वीडियो कैसा लगा और हमारी थोड़ी बहुत बोलने की टेक्निक को चेंज करने का तरीका आपको कैसा लगा, क्या मैं इसको जारी रखूँ या बंद कर दूँ, कमेंट बॉक्स में लिख के मुझे ज़रूर बताइए दोस्तों। सब्सक्राइब कीजिए अपने चैनल को, सपोर्ट कीजिए भाई को। Thank you for watching.